हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अर्पिता शर्मा और हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट्थ हनी ड्यूक की पोम के क्वेश्चन आंसर्स। पोम का नाम क्या था बच्चों? पोम का नाम था ज्योग्राफी लेसन्स। हम ये पोम पढ़ चुके हैं और आज हम करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर्स। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं। पहला सवाल देखिए, फाइंड थ्री और four phrases in stanzas one and two which are likely to occur in geography lesson. ऐसे एक या दो स्टेंजास के बारे में बच्चों आपको बताना है जो हमारे ज्योग्राफी यानी कि भूगोल के पाठ में भी आपने पढ़े होंगे या उसका हिस्सा है वो। तो इसका जवाब देखिए, Some of the three or four phrases which are likely to occur in a geography lesson are listed below. यानी कि कुछ ऐसे ज्योग्राफी के लेसन में जो पार्ट्स आ सकते हैं वो हमने नीचे लिखे हुए हैं। पहला देखिए कौन सा है, the city had developed the way it had, कि हमें ये पता चल जाता है कि जो सिटी है, जो शहर है, वो क्यों इस तरीके से विकसित हुआ है। दूसरा, it scaled six inches to the mile, क्या कि जब वो कहाँ चढ़ा, सिक्स इंचेस माइल पर चढ़ा। The country had cities where the rivers ran, जहां पर कंट्रीज या सिटीज कहाँ पर बनाई जाती है बच्चों, जहां पर नदियां बहती है। चौथा, द वैलीज वर पॉपुलेटेड, जो घाटियां होती हैं वो क्या होती है, पॉपुलेटेड होती है, यानी कि वहां पर आबादी होती है। पांचवा, land and water attracted man, यानी कि जमीन और पानी क्या करता है, मनुष्य को, व्यक्ति को अट्रैक्ट करता है, आकर्षित करता है। अगला देखिए, seen from the window of an aeroplane the cities appear. जब हम विंडो से देखते हैं, खिड़की से देखते हैं कि एरोप्लेन की, तो जो सिटी है आखिर वो कैसी दिखती है। तो देखिए पहला option, as haphazard as on ground, क्या उतनी ही अव्यवस्थित दिखती है जितनी की जमीन से दिखती थी। दूसरा ऑप्शन है as neat as a map, एकदम साफ दिखती है एक मैप की तरह, जैसे कि हमें मैप में सब दिखता है। तीसरा, एज डेवलप्ड एज नेसेसरी, कि उतनी ही अच्छी तरीके से विकसित हुई है जितनी अच्छी तरीके से उसे विकसित होना चाहिए था। मार्क द राइट आंसर, अब हमें क्या करना है, जो सही जवाब है उसको मार्क करना है, यानी कि उस पर निशान लगाना है। तो इसमें से सही जवाब कौन सा है बच्चों, हमें क्या पता चलता है एरोप्लेन की खिड़की से देखने की, एज डेवलप्ड एज नेसेसरी, कि जो सिटी है वो उतनी ही ज़रूरी, मतलब जितना ज़रूरी रूप से उसे विकसित होना चाहिए था उतने ही ज़रूरी रूप से वो विकसित हुई है। अगला देखिए, which of the following statements are example of the logic of geography. कौन सा स्टेटमेंट, कौन सी ऐसी बात कही गई है जो किसको दर्शाती है, द लॉजिक ऑफ ज्योग्राफी, जो इसका उदाहरण है कि ज्योग्राफी का एक लॉजिक होता है, यानी कि उसके अंदर कुछ ना कुछ सच्चाई होती है। तो देखिए options, पहला, there are cities where there are rivers, कि वहां पर सिटीज होती हैं, वहां पर शहर होते हैं जहाँ पे क्या होते हैं, रिवर्स, नदियां बहती है। दूसरा, cities appear as they are not from 6 miles above to above the ground. Cities वैसी बिल्कुल भी नहीं दिखती हैं जैसी 6 माइल से दिखती हैं। अगला, it is easy to understand why valleys are populated. ये समझना बहुत आसान हो जाता है कि जो घाटियां हैं आखिर वहां पर इतनी आबादी क्यों होती है, वो इतनी पॉपुलेटेड क्यों होती है। अगला, it is difficult to understand why humans hate and kill one another. इतनी हाइट पे जाके हमको ये समझ में आ जाता है, हम ये मा-, समझ जाते हैं, अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि जो ह्यूमंस हैं, जो मनुष्य हैं, आखिर वो एक दूसरे से नफरत क्यों करते हैं और एक दूसरे को मारते क्यों हैं। अगला ऑप्शन है the earth is round and it has more sea than land. और ये समझ में आ जाता है हमको कि जो अर्थ है, जो पृथ्वी है, वो गोल है और वहां पर सी ज्यादा है, समुद्र ज्यादा है और जो लैंड है वो काफी कम है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए बच्चों? Statements 1, 3, 5 are examples of the logic of geography. Option number 1, 3 और 5 किसके उदाहरण है? द लॉजिक ऑफ ज्योग्राफी के उदाहरण है। तो पहला कौन सा था? पहले हमने पढ़ा था there are cities where there are rivers, कि जहां पर नदियां बहती हैं वहां पर मनुष्य या सिटीज होती हैं, क्योंकि मनुष्य की सबसे पहली नीड क्या है? उसकी सबसे पहली नीड है पानी। तीसरा, it is easy to understand why valleys are populated. इतनी ऊंचाई से हमको ये समझ में आ जाता है कि जो घाटियां होती है आखिर वहां पे उतनी आबादी क्यों होती है। और पांचवा, द अर्थ इज राउंड, कि जो पृथ्वी है वो गोल है and it has more sea than land, और वहां पर, अ, पानी ज्यादा है धरती के मुकाबले। आगे देखिए, mention two things that are clear from the height. दो बातों को बताना है जो क्या है, क्लियर फ्रॉम द हाइट, मतलब कि, कि इतनी हाइट से, इतनी ऊंचाई से आखिर हमें कौन सी दो चीजें हैं जो क्लियर हो जाती हैं। पहला देखिए, from the height it is clear that cities and valleys are various countries are populated near the rivers, कि बहुत अलग-अलग देशों के जो शहर होते हैं वहां पे आखिर नदियों और घाटियों के पास ही आबादी क्यों होती है। Besides is also implies that the earth is round and that it has more sea than land. और दूसरा इसके अलावा ये भी बताता है, ये क्लियर हो जाता है हमको कि जो र-, अर्थ है वो क्या है, राउंड है और वहां पे समुद्र ज्यादा है लैंड के मुकाबले। अगला देखिए, not clear from that height. आखिर इतने हाइट पर जाके भी क्या क्लियर नहीं हो पाता है। मतलब हमने पहले वाले सवाल का क्या जवाब दिया कि इतनी हाइट से, इतनी ऊंचाई से क्या चीजें क्लियर हमको हो जाती है। तो हमने देखा कि इतनी हाइट से हमको ये पता चलता है कि क्यों जो घाटियां होती है और जो रिवर्स होते हैं उनके पास इतनी ज्यादा आबादी होती है, और जो अर्थ है, जो पृथ्वी है वो गोल है और वहां पर, अ, लैंड के मुकाबले पानी ज़्यादा है, सी ज़्यादा है। अब हमको दो ऐसी चीज़ें बतानी है जो इतनी हाइट से भी क्लियर नहीं हो पाई है, साफ नहीं हो पाई है, जो हमको समझ में नहीं आ पाई है। तो इसका जवाब देखिए, from the height it is difficult to understand why the man on the earth find reasons to hate each other. इतनी ऊंचाई से भी बच्चों ये इसका कारण नहीं समझ में आ पाता कि जो मनुष्य है आखिर वो एक दूसरे से नफरत क्यों करते हैं, एक दूसरे को हेट क्यों करते हैं। And build walls across cities and want to kill. और क्यों वो सिटीज के शहरों के आर पार दीवारें बनाते हैं और क्यों एक दूसरे को मारना चाहते हैं। This implies that nature does not restrict itself in boundaries. इससे हमको ये समझ में आता है कि जो नेचर होता है, प्रकृति होती है बच्चों, वो अपने आप को कभी नहीं बांटती है। यानी कि प्रकृति तो एक जैसी है, प्रकृति कभी भी किसी में भेदभाव नहीं करती कि ये गरीब है या ये छोटा है या फिर ये गंदा है तो मैं इसको खाना नहीं दूंगी, इसको पानी नहीं दूंगी, इसको लैंड नहीं दूंगी। जो प्रकृति है वो बच्चों सबके लिए सेम है। मैं भी किसी नदी से पानी पी सकती हूँ, कोई गरीब होगा वो भी पी सकता है, जो अमीर है बहुत ज़्यादा वो भी पी सकता है, मतलब कोई भी, वो बिल्कुल भी जो नेचर है ना बच्चों, जो प्रकृति है हमारी, वो बिल्कुल भी हम लोगों को नहीं बांटती है। ये तो हम ह्यूमंस हैं, हम इंसान हैं जिसने प्रकृति को बांट दिया है और ये हमने क्या किया है, बहुत ही ज़्यादा गलत किया है। आइए आंसर पे वापस आते हैं। Nature does not restrict itself in boundaries. Nature जो प्रकृति है वो अपने आप को बाउंड्रीज में, यानी कि जो दीवारें हम बनाते हैं उसके अंदर नहीं बांटती है या रोकती है। But human beings are always trying hard to divide the beautiful planet. लेकिन जो मनुष्य है बच्चों वो क्या कर रहे हैं, वो बहुत कोशिश करते हैं सुंदर सी नेचर को, सुंदर सी प्रकृति को बांटने की। कैसे? By building walls among themselves. कैसे? कि वो एक दूसरे के बीच में क्या बना देते हैं, दीवारें बना देते हैं। इस तरीके से वो क्या कर देते हैं, प्रकृति को बांट देते हैं। वरना प्रकृति तो किसी में भी बिल्कुल भी भेदभाव नहीं करती है, ना ही वो बंटना चाहती है, वो सबके लिए क्या रहना चाहती है, समान ही रहना चाहती है। तो बच्चों यहाँ पे हमारी पोम कंप्लीट हो गई विथ क्वेश्चन आंसर्स। मैं आपसे मिलूंगी अगली पोम में, तब तक थैंक यू।